नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है।
दोस्तों, हम आपको चैनल के माध्यम से बहुत से स्वास्थ्य संबंधी समाधान बताते हैं। बहुत सी शारीरिक समस्याओं को दूर करने हेतु हम आपको घरेलू उपाय भी बताते रहते हैं। दोस्तों, आपका सही स्वास्थ्य और सुखी जीवन ही हमारा उद्देश्य है। आइए आज हम आपको इस video में बताते हैं, एक दिन में चमकदार और स्ट्रेट होंगे बाल। घरेलू उपाय और आयुर्वेद के द्वारा आप अपने घर पर ही अपने बालों को स्ट्रेट कर सकते हैं। इसमें सबसे पहले है, हर रोज़ बालों में गर्म तेल अप्लाई करने से बाल बहुत जल्दी सीधे हो जाते हैं। साथ ही इनमें नमी भी बनी रहती है। गर्म तेल बालों में ऐंठन और कर्ल को सीधा करने में काम करता है। अगर आपके पास नारियल तेल, ऑलिव ऑयल या फिर बादाम का तेल है तो उसी का इस्तेमाल करें। इसके अलावा आप तिल के तेल का भी प्रयोग कर सकते हैं। तेल को हल्का गर्म कर लें। तेल को हल्के हाथों से बालों पर लगाकर मसाज करें। करीब 15 से 20 मिनट तक स्कैल्प पर मसाज करना फ़ायदेमंद रहेगा। अपने बालों को फुल लेंथ में कंघी करें। ऊपर से नीचे कंघी करने से आपके बालों की उलझन सुलझ जाएगी। वहीं धोने के दौरान आपके बाल कम टूटेंगे। कंघी करने के बाद हल्के गर्म पानी में तौलिया डुबोकर बालों पर बांध लें। इस तरह से स्टीम ट्रीटमेंट से तेल बालों की जड़ों तक पहुंचेगा। करीब आधे घंटे बाद बालों को किसी माइल्ड शैम्पू से साफ कीजिए। उसके बाद जब बाल हल्के गीले हों तभी कंघी कर लीजिए। इसके अलावा ऐसा माना जाता है कि कोकोनट मिल्क का इस्तेमाल करने से बाल स्ट्रेट होते हैं। इसके अलावा ये बालों को कोमल, मुलायम और चमकदार बनाता है। इसके एंटी बैक्टीरियल, एंटी फंगल और पोषक गुण बालों को संपूर्ण पोषण देते हैं। एक साफ कटोरी में कोकोनट मिल्क और नींबू के रस की कुछ बूंदें मिला लें। इस कटोरी को कुछ घंटों के लिए फ्रिज में रख दीजिए। फिर इसे फ्रिज से निकालने के दौरान देख लीजिए कि इसके ऊपर एक क्रीमी लेयर आ गई हो। इस क्रीम से बालों पर करीब 20 मिनट तक मसाज कीजिए और 20 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। हल्के गर्म पानी में तौलिया डुबोकर बालों को बांध लें। इसे इसी प्रकार 30 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। बालों को किसी माइल्ड शैम्पू से साफ कीजिए। उसके बाद जब बाल हल्के गीले हों तभी कंघी कर लीजिए। इसके बाद अगर आपके बालों की चमक खो चुकी है तो आपके लिए अंडा काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। इसके साथ ऑलिव ऑयल लगाने से बालों को मॉइस्चर मिलता है। इन दोनों के साथ मिलकर लगाने से काफ़ी फ़ायदा होता है।
किसी बर्तन में दो अंडों को ज़रूरत अनुसार ऑलिव ऑयल के साथ मिलाकर फेंट कीजिए। इस मिश्रण को अपने बालों पर स्कैल्प कर लीजिए। इसके बाद किसी मोटे दांत वाली कंघी से बालों को सीधा कर लीजिए। हल्के गर्म पानी में तौलिया डुबोकर बालों को बांध लें। बालों को किसी माइल्ड शैम्पू से साफ़ कीजिए। उसके बाद जब बाल हल्के गीले हों तभी कंघी कर लीजिए। इसके अलावा मुल्तानी मिट्टी के इस्तेमाल से भी बाल प्राकृतिक रूप से स्ट्रेट हो जाते हैं और इसके अलावा ये बालों के रूखेपन को भी कम करने में मददगार होता है। ये एक नेचुरल ब्लीचिंग एजेंट है। मुल्तानी मिट्टी को अंडे के सफ़ेद भाग के साथ मिला लीजिए। इसमें एक चम्मच चावल का आटा भी मिला लीजिए। इसमें पानी डालकर एक गाढ़ा पेस्ट बना लीजिए। इस मिक्सचर को बालों में ऊपर से नीचे लगा लीजिए। उसके बाद किसी मोटे दांत वाली कंघी से कंघी कर लीजिए। एक घंटे के लिए इसे ऐसे ही छोड़ दीजिए और फिर धो लीजिए। इसके बाद बालों पर दूध का स्प्रे कर लीजिए। पंद्रह मिनट के लिए छोड़कर फिर धो लीजिए। इसके अलावा दोस्तों, एलोवेरा का इस्तेमाल भी बालों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इससे भी बालों को स्ट्रेट किया जा सकता है। इसके साथ ही ये बालों को मॉइस्चराइज करने का भी काम करता है। आधा कप एलोवेरा जेल और ऑलिव ऑयल आपस में मिला लें। इस मिक्सचर से बालों को अच्छी तरह मसाज कर लें। हल्के गर्म पानी में तौलिया डुबोकर बालों को बांध लें। बालों को किसी माइल्ड शैम्पू से साफ़ कीजिए। उसके बाद जब बाल हल्के गीले हों तभी कंघी कर लीजिए। तो दोस्तों, आपने जाना एक दिन में चमकदार और स्ट्रेट होंगे आपके बाल इन घरेलू उपायों के द्वारा। उम्मीद करता हूं कि आपको हमारी यह video पसंद आई होगी। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।